Good morning and morning everyone. मेरा नाम है Divya Jaiswal. वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में जिसका नाम है उड़ान सपनों की विद Divya Jaiswal. फ्रेंड्स, आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। ये वीडियो आज आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें मैं शेयर करने वाली हूँ top ten frequently asked question about wellness. जी हाँ, आप जानते हैं लास्ट कुछ समय से हम लोग जूम पे मीटिंग्स कर रहे हैं और उस मीटिंग से पहले या बाद में वेलनेस के सेशंस में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं और उन क्वेश्चंस को कोलेट कर लिया है मैंने लास्ट टू मंथ से जितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और आप यकीन नहीं मानेंगे, टॉप टेन जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं वो ऑलमोस्ट आप सभी के क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं आज मुझे लगता है उसमें मिल जाएंगे। आप सभी के अगर कोई डाउट्स है तो उसमें आपके क्लियर हो जाएंगे। अपनी बेस्ट नॉलेज के साथ मैं आज आपको आंसर्स दे रही हूँ। स्टिल अगर आपका कुछ उसमें ऐड ऑन है, कुछ इनपुट है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शेयर करती हूँ मैं आपके साथ वो सभी क्वेश्चंस एंड I hope आपको ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लगने वाला है। और बिना लेट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है that is related with thyroid. जी हाँ, थायराइड में कौन से सप्लीमेंट हेल्पफुल होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि थायराइड एक ऐसी डिसीज़ है जो कि हमारा अगर खान पान अच्छा नहीं है, हमारा रूटीन अच्छा नहीं है, हमारे हार्मोन्स डिसबैलेंस होते हैं तो हमें जल्दी से पकड़ लेती है। तो इसीलिए इन प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए, इसको सॉर्ट आउट करने के लिए हमें सबसे पहले अपने लाइफस्टाइल पे ध्यान देना चाहिए और वर्कआउट्स तो बहुत इंपॉर्टेंट है डेफिनेटली इसमें। इसके अलावा जो सप्लीमेंट्स हैं जो सबसे ज़्यादा मदद करते हैं थायराइड को रिवर्स करने में, वो हाइपोथायराइड में जिसमें वेट गेन होता है उसमें है मल्टीविटामिन, फ्लैक्सीड ऑयल या फिर नोनी। ये तीनों सप्लीमेंट बहुत ही मददगार है हाइपोथायराइड को कंट्रोल करने में। साथ ही साथ हेल्पिंग सप्लीमेंट में आप एलोवेरा जूस और आंवला जूस और डिटॉक्स को ऐड कर सकते हैं। हाइपरथायराइड जिसमें वेट आपका बहुत ज़्यादा लूज होने लगता है, आप स्किनी होने लगते हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं, इस केस में आपको कैल्शियम, स्पाइरुलिना एंड मल्टीविटामिन का सेवन करना चाहिए। और डेफिनेटली हेल्पिंग सप्लीमेंट में आप नोनी जूस का, एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हेयर फॉल में कौन से सप्लीमेंट लेने चाहिए। आप लोग जानते हैं सेवेंटी परसेंट हमारे हेयर्स जो है वो प्रोटीन से बने हैं। ज़्यादातर हेयर फॉल प्रोटीन की डेफिशिएंसी की वजह से ही होता है। तो अपने हेयर फॉल को अगर आप कंट्रोल करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आपको प्रोटीन की डोसेज बढ़ानी होती है। तो प्रोटीन सबसे पहला इसमें सप्लीमेंट है जिसमें आप प्लांट प्रोटीन या फिर प्रोटीन क्रेस्ट अपने चॉइस का कोई भी ऐड कर सकते हैं। सेकंड जो इसमें सप्लीमेंट मैंने ऐड किया है वो है ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री या फिर आप क्रिल ऑयल, वेल का क्रिल ऑयल भी इसमें अमेजिंग काम करता है। दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, फ्लेक्स ऑयल या फिर क्रिल ऑयल में से, क्योंकि ओमेगा थ्री का डोसेज जितना जल्दी और जितना अच्छा लेंगे उतनी जल्दी आपका हेयर फॉल जो है वो स्टॉप होगा।
और हेल्पिंग सप्लीमेंट में डिटॉक्स और एलोवेरा जूस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है ज़्यादातर जॉइंट पेन या बोन हेल्थ से रिलेटेड। आप जानते ही हैं एक अच्छी बोन्स के लिए आपको कैल्शियम कितना ज़रूरी है, तो कैल्शियम का सेवन से आपकी बोन्स जो है वो स्ट्रांग होंगी। आ, लेकिन आपको पता है कि कैल्शियम अगर हम कंज्यूम करते हैं तो विटामिन डी ही उसकी एब्जॉर्प्शन बढ़ाता है। कई बार देखा गया विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है, 80% लोगों को मुझे लगता है फीमेल्स में खासकर इसकी डेफिशिएंसी होती है। तो इस केस में आपको ध्यान रखना है कि अगर आप में विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, अगर नहीं पता है तो आप प्लीज़ अपना ब्लड टेस्ट करा के चेक करा लें। हाथ पैरों में दर्द, पीठ में दर्द का बहुत बड़ा रीज़न है विटामिन डी की डेफिशिएंसी। तो इस केस में भी आप कैल्शियम का रेगुलर यूसेज करेंगे तो उसमें विटामिन डी एडेड है तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, या आप वीकली विटामिन डी की इंटरनेशनल यूनिट सिक्सटी थाउजेंड भी इसमें ऐड कर सकते हैं सॉल्ट। इसके अलावा जो है अगर आपके जॉइंट्स में भी पेन है तो आप लोग जानते हैं हमारी बॉडी में बहुत सारे जॉइंट्स होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इंडिया में देखा गया है नी प्रॉब्लम जो है बहुत ज़्यादा है लोगों को। तो नी का प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए देखिए इन्फ्लेमेशंस की वजह से भी पेन हो सकता है, तो टर्मरिक जो है स्पेशल रोल प्ले करता है जॉइंट और बोन हेल्थ में। तो नेक्स्ट सप्लीमेंट इसमें आपका होना चाहिए टर्मरिक। टर्मरिक आपकी काफ़ी अच्छे से मदद करेगा, बॉडी की सूजन को हटाएगा। ओमेगा थ्री बहुत ही मददगार है, तो फ्लेक्सीड ऑयल या फिर क्रिल ऑयल को आप ज़रूर ऐड करें, काफ़ी मददगार रहेगा आपके लिए। और जैसे कि ग्रीस जो है वो ड्राई होता है जब हमारे नीज का जो कार्टिलेज के बीच में होता है, तो उसको वापस से जनरेट करने के लिए, उसको फिक्स करने के लिए हमें ग्लूकोसामाइन का सप्लीमेंट भी यहाँ पे ऐड करना होगा। हेल्पिंग सप्लीमेंट में नोनी को आप ज़रूर ले सकते हैं। डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज जिनको लंबे समय से चलते आ रहे हैं, आप उसको फिक्स करने के लिए उनको डिटॉक्स और नोनी का सेवन करने के लिए बोल सकते हैं, एलोवेरा जूस दे सकते हैं। और अगर उनको कुछ ही समय से प्रॉब्लम हो रही है या कभी-कभी पेट से रिलेटेड समस्याएँ होती हैं, कॉन्स्टिपेशन है, बदहजमी है, वॉमिट सी फीलिंग होती है, हैवीनेस लगती है चेस्ट में, उनको भारीपन लगता है, उस केस में अमृत शक्ति एलोवेरा जूस बहुत मदद करता है। और एस ओ एस बेसिस पे अचानक से कभी भी किसी के भी पेट में दर्द हो जाता है, घर में बच्चे के या बड़े के, तो उस केस में पुदीना तुलसी बहुत ही मददगार है। प्रोटीन डाइजेस्ट नहीं होता है, अगला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आप बोलते हैं प्रोटीन लें, लेकिन हमें तो प्रोटीन डाइजेस्ट ही नहीं होता। कुछ लोगों में ये परेशानी आती है, यानी कि आपका पेट का एसिड ठीक नहीं है। ऐसा बोला जाता है कि आपकी पूरी बॉडी में कहीं एसिड नहीं होना चाहिए, लेकिन पेट का एसिड स्ट्रांग होना चाहिए, तो आपका डाइजेशन जो है बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो पेट के एसिड को बढ़ाने के लिए, ठीक करने के लिए आपको अमृत शक्ति मदद करेगी, क्योंकि उसमें कपूर एडेड है, तो आपकी जठा अग्नि को बेटर कर देगी, वो आपका डाइजेशन स्टिमुलेट कर देगी और आपके पेट के एसिड को भी बढ़ा देगी।
जिससे कि आपको ब्लोटिंग वगैरह जैसी कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी प्रोटीन खाने के बाद। और इसके अलावा एक टिप मैं ऐड करना चाहूँगी यहाँ पे, जिसको बहुत ज़्यादा परेशानी है, बिल्कुल हैवी मील्स या फिर प्रोटीन नहीं डाइजेस्ट होता है, तो अमृत शक्ति के अलावा वो यहाँ पे एप्पल साइडर विनेगर, जो कि किसी भी अच्छे ऑर्गेनिक ब्रांड का हो, आप ऐड कर सकते हैं। One table spoon lukewarm water में, ग्लास ऑफ वाटर में ऐड करके आप कुछ समय खाने से पहले ले लेंगे या प्रोटीन से पहले ले लेंगे तो काफ़ी मदद मिलेगी आपको। नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन जो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, that is related with migraine. ये प्रॉब्लम देखा जाता है कि गर्मियों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है या जिन दिनों आप स्ट्रेस ज़्यादा लेते हैं तो वापस से बढ़ जाती है। तो आपको अपने स्ट्रेस लेवल कंट्रोल रखना है, जिसके लिए अगर आप वर्कआउट्स करेंगे, वॉक करेंगे, एक्सरसाइज, योगा, मेडिटेशन बहुत मदद करता है इसमें। तो इसका बहुत ध्यान रखिए आप। साथ ही साथ आप इंटेलेक्टे, रेड जिनसिंग और नोनी का सेवन करेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। जिन लोगों की पेट की समस्या है, डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज़ है, उनको अगर ये समस्या आती है तो वो यहाँ पर अमृत शक्ति का इस्तेमाल कर सकते हैं या कुछ समय लगातार डिटॉक्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। Next question, eczema, psoriasis, skin issues है, स्किन बहुत ड्राई है, बहुत फ्लेकी है, कुछ भी प्रोडक्ट लगाने के बाद बहुत जलन सी महसूस होती है, इंटरनली बहुत डैमेज है, इन सभी केसेस में आप डिटॉक्स एलोवेरा जूस का इस्तेमाल करें लगातार कुछ समय तक, तो आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम ठीक होने लगी है। साथ ही साथ हेल्पिंग सप्लीमेंट में यहाँ पे आप नोनी को ज़रूर ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेट लॉस करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो एक तो हमें अपनी डाइट को जो है बेटर करना पड़ेगा, पौष्टिक आहार ज़्यादा लेना होगा, तला भुना खाना कम खाना होगा, मसाले वाला खाना कम खाना होगा। एक्सरसाइज और योगा और यहाँ पे स्पेशल रोल प्ले करती है, तो एक दिन में minimum minimum 45 minutes to one hour आप वर्कआउट्स के लिए ज़रूर निकालें, सुबह या शाम, जैसे भी आपके रूटीन में एडजस्ट होता है। अपने दिन की शुरुआत जो है एलोवेरा जूस, आंवला जूस, नोनी जूस, इनमें से कोई भी जूस आप सिलेक्ट कर सकते हैं, उससे शुरुआत करें। ग्रीन टी का इस्तेमाल करें, ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी आप किनुआ को बहुत सारी वेजिटेबल्स के साथ सौटे करके ले सकते हैं। और कार्बोहाइड्रेट्स थोड़ा सा ग्लूटन फ्री डाइट में आ जाइए, कार्बोहाइड्रेट्स थोड़े कम कर दीजिए, फ्रूट वेजिटेबल का इंटेक ज़्यादा कर दीजिए। साथ ही साथ आपको बॉडी से डिटॉक्सिफिकेशन भी करना है तो डिटॉक्स को ज़रूर ऐड करिए अपने डाइट प्लान में। और सब जब आप डाइट करते हैं, थोड़ा सा भी खाने में कट शॉर्ट करते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी स्किन में इफ़ेक्ट आ रहा है, आपके बालों में इफ़ेक्ट आ रहा है। तो उस इफ़ेक्ट को ना होने के लिए कि वो सब प्रॉब्लम्स ना हो, तो आपको न्यूट्रिशन बढ़ाना होगा, जिसके लिए आप फ्लेक्सीड ऑयल या फिर क्रिल ऑयल मल्टीविटामिन, स्पायरुलिना, ये सभी न्यूट्रिशन के जो सप्लीमेंट्स हैं इनको आप विशेष जगह दें। प्रोटीन को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लेना, आप लोग जानते हैं कितना प्रोटीन लेना है। कोई इससे रिलेटेड क्वेरी है तो कमेंट कर सकते हैं। और as an meal replacement lunch या डिनर के टाइम पे आप डबल टोन्ड या टोन्ड मिल्क में डेढ़ स्कूप प्रोटीन क्रेस्ट का ऐड करके लेंगे। आ, मील अपना छोड़ दें, उस समय का लंच या डिनर छोड़ दें और उस समय में एक समय में आप ले सकते हैं दिन में, तो उससे भी आपको वेट लॉस में जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। और इसको थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, कुछ लंबे समय तक करेंगे तो ही रिजल्ट इसके देख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है साइनस या एस्थमा। फ्रेंड्स, आप जानते हैं जब भी मौसम चेंज होता है तो साइनस एस्थमा के पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम बढ़ जाता है। इसको कंट्रोल या रिवर्स करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि सप्लीमेंट्स को कुछ लंबे समय तक आपको रेगुलर लेना होगा, जैसे कि गार्लिक पर्ल, डिटॉक्स और मल्टीविटामिन का सेवन आपको करना होगा। रोज़ सुबह उठकर ल्यूकवार्म वाटर में आप हनी को भी ऐड करके ले सकते हैं, आपको काफ़ी मदद मिलेगी। और जब ये प्रॉब्लम आपकी जिन दिनों में बढ़ जाती है तो आप स्टीम लें। स्टीम लेते समय उसमें एक दो ड्रॉप्स आप टी ट्री ऑयल की भी डाल सकते हैं या हैंकी में टी ट्री ऑयल डालकर आप उसको इनहेल कर सकते हैं, आपको काफ़ी आराम आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बार बार पूछा जाता है और मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायबिटीज़। डायबिटीज़ में कौन से सप्लीमेंट लेना चाहिए? तो आपका लाइफस्टाइल यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप समय से सोएं, समय से उठें, अपना लाइफस्टाइल बेटर करें, खान पान का ध्यान दें, कार्बोहाइड्रेट्स को थोड़ा सा कम करें, यानी कि ब्रेड है, चावल है या फिर रोटी है, इसका इस्तेमाल पहले से कम कर दें। जहाँ अगर आप तीन रोटी खाते हैं तो डेढ़ कर दीजिए, उसको दो कर दीजिए। जहाँ दो रोटी खाते हैं तो एक रोटी पे आ जाइए। चावल की मात्रा कम कर दे, प्लेट का साइज़ छोटा कर ले, मैं कहूँगी। सैलड्स बढ़ा दे, जितना ज़्यादा रॉ वेजिटेबल्स और फ्रूट्स का इस्तेमाल करेंगे उतनी आपको इसमें मदद मिलेगी, इंसुलिन लेवल आपके बेटर होंगे। आते हैं सप्लीमेंट पे, तो डायबिटीज़ में एलोवेरा जूस जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके इंसुलिन लेवल को बेटर करने के लिए। मल्टीविटामिन, फ्लेक्स ऑयल या फिर क्रिल ऑयल, नोनी जूस और हेल्पिंग सप्लीमेंट में जिनसिंग और स्टीविया का इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर आप मीठा खाने के शौकीन हैं, आपको क्रेविंग होती है मीठा खाने की, तो घर पे आप मीठा बना सकते हैं, स्टीविया की मदद से बनाइए तो आपके डायबिटीज़ लेवल को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये थी कुछ टिप्स। अब आप सोच रहे होंगे बहुत सारी चीज़ों में मैंने आपको बोला है सप्लीमेंट के साथ कि आप एक्सरसाइज करिए, वर्कआउट करिए। तो फ्रेंड्स आपके साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगी, जैसे गाड़ी को चलाने के लिए चार पहियों की ज़रूरत होती है, उसी तरीके से आपको हेल्दी बॉडी के लिए भी चार फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है जिनका ध्यान रखना होता है। फर्स्ट अगर मैं बोलती हूँ सप्लीमेंट्स, क्योंकि आपके खान पान में जो भी कमी है, जो न्यूट्रिशन पूरा नहीं है, या बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन है, या आपके दवाइयों के साथ उसकी आप कह सकते हैं कि जो इम्पोर्टेंस है बढ़ जाए, आपकी प्रॉब्लम को जल्दी फिक्स करने के लिए सप्लीमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, लेकिन वर्कआउट्स भी इक्वली रोल प्ले करते हैं। यानी कि चाहे आप वॉक पे जाएं, लंबी वॉक पे जाएं, ब्रिस्क वॉक करें, आप एक्सरसाइज कर सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग, एरोबिक्स कर सकते हैं, कुछ नहीं समझ आ रहा तो आप योगा कर सकते हैं, जिम ज्वाइन कर सकते हैं, कुछ भी वर्कआउट करें एक दिन में 45 मिनट्स टू 1 आवर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वर्कआउट को ज़रूर जगह दें अपने लाइफस्टाइल में। साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खान पान का ध्यान रखें, बाहर का तला भुना अवॉइड करें, घर पे बना हुआ ताज़ा खाना खाएं, न्यूट्रिशियस फूड खाएं और एक लिमिटेड क्वांटिटी में जितनी आपको ज़रूरत है उतना खाएं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Fourth and very important factor, आपका लाइफस्टाइल। आप कब सोते हैं, कब उठते हैं, आप कैसे खाना खाते हैं, अपनी मील स्किप तो नहीं करते हैं, सप्लीमेंट्स रेगुलर लेते हैं नहीं लेते हैं, एक्सरसाइज रेगुलर करते हैं नहीं करते हैं, ये सब चीज़ें, चारों फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है एक हेल्दी बॉडी के लिए। और सप्लीमेंट्स तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि कहते हैं ना, बीमार लोग जो हैं दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन हेल्दी लोग सप्लीमेंट खाते हैं। तो अपनी हेल्थ को बनाए रखने के लिए, या अगर कोई प्रॉब्लम हो भी गई है, हेल्थ रिलेटेड कोई इशू आ भी रहा है, तो मेडिसिन के साथ सप्लीमेंट को जगह दे। यकीन मानिए आप वापस हेल्दी हो सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को वापस रिवर्स कर सकते हैं। तो ये थे आज के टॉप टेन क्वेश्चंस जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी, आपकी हेल्थ रिलेटेड, वेलनेस रिलेटेड। इनसे रिलेटेड कोई भी डाउट है, कुछ भी इनपुट देना चाहते हैं, कुछ भी ऐड ऑन करना चाहते हैं, तो कमेंट में जाकर आप मुझे ज़रूर लिखिए। और साथ ही साथ नई वीडियो के साथ जो है बहुत जल्दी मैं लौटूंगी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और बेल आइकन को अगर आप क्लिक कर देंगे तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, क्योंकि आप वाकई ही एक बहुत बड़ी मदद करेंगे बहुत सारे लोगों की। Thank you so much for today. जल्दी आऊँगी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।